वही नगरपालिक निगम भिलाए गिवार्ड उनहत्तर के पार्शाद कोमलदास टंडन वह उनके साथियों के कुछ लोगों ने क्रिकेट के बैट और स्टंप से पिटाई कर दी पार्शाद अपने साथियों के साथ गुरुवार को सेक्टर नाइन इस्थित क्रिकेट ग्राउंड में विवाद को शान्त कराने गए थे इस पर उनका वहाँ दूसरे पक्ष से विवाद हो गया इसके बाद मामला भिलाई नगर थाने पहुशा जहां पुलिस ने दोनों पक्षों के खिलाफ मामला दर्च कर लिया है पारशद कोमलदा स्टंडन की पत्नी ने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि मेरे पती कॉंग्रेस पार्टी से पारशद है और प्रदेश में कॉंग्रेस की सरकार होने के बाद भी पुलिस आरोप्यों के खिलाफ कारवाई करने से बच रही है मेरे पदी को कॉंग्रेस का पार्षद होने का दंश जहलना पड़ रहा है उन्हें जाती गत गालिया भी सुननी पड़ रहे है। जो मार पीट किये लड़के लोग मडम जी जो खेल के दे दौरान में जैसे गया मडम तो मेरे को देखके अपने यहीं के अरुन था और सेमिल डेविट करके हैं उनके दोनों लड़के हैं जो गालित गलत देने लगे कहां का तू पारसाध है का का पारसाध है तू सतनामी जा यहां प्लका एक के लिए एए स्टाफ कने दिए जात लिए जाती गालित जी में अशू तो पहले भी ऐसी घटना का रहे हैं के अब दूसरी तीसरी बार है मड़म जी हमारे सांत में आप पारसद हूं और एक जंद पतिनी दी पेश तरह का उनका वार करना आपने खाने पे शिकायत दर्स कराने के लिए जो मांग रखे या गए थे तो उस पर कारवाई किसे रखे नहीं की गए अभी क्या चाह रहे हैं हम कारवाई हो अच्छे तो उनके सज़ा मिले मडम जी का मैं कोमल दाश टंडन की मिसेश बोर रही हूं वो यह क्या बोलते हैं जाती के लिए नीज जात के हैं चोटे जाती के हैं पारसद बने हैं तो हम चोटे जाती के हैं तो क्या हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं हम पारसद में नहीं हो सकते हैं कितने हमारे घर में दो दो बार हमको गाली गलोच किये हैं जाती के नाम से तो और किसी नाम से पर च चुनां में चीते हैं हूँия हैं तब से उन लोग बखला गए हैं कि उन लोग सोचे नहीं थे कि जीट जाएगा ऐसे करके और अचानक ऐसा हो गया तो उनों फ़कूआ अज़म दर्सरत में आ गया हैं मेरे पती को मार दिये हैं, ऐसे तो दुबारा तो ऐसा और हो सकता है कि जानलेवा हमला हो सकता है, आधा मुएगी हैं तो